और ये बात ना सिधा मेरे दिल पे चुपती है तो मैं ये करता हूँ तो भाई लोग कैसे हूँ तो यार वेलकम दी बैग बैग दी वेलकम और स्वागत है आपका एक विरा न्यू गलत सीन से भरे पड़े भबजी दो मुपाइल के वीडियो में और यार इसमें तुम्हारे भाई की बेजती की जाती है वो भी सनाइपिंग से लेखे हाना ऐसी मेरी सनाइपिंग बहुत ही जाज़ा सस्ती है उसके उपर से यार मेरी सनाइपिंग पे सवाल उठाया जाता है तो हाँ जो भी होगा बहुत गलत हो गयार दिल पे चुपती है म और यहां अमेजिंग पार्क में आगे पर पता नहीं कितने बंदे कूदे होते हैं और यार वो आपस में लड़ने लग जाते हैं तो मैं भी चला जाता हूँ और यहां आके मैं देखता हूँ कि यार मेरी किल जो मुझे मिलनी चाहिए थी वो सारी की सारी एक वेक्टर वाला बंदा ठिला रहा है तो मैं उसको ठिलाने पहुँच जाता हूँ और हमारे ये वेक्टर वाले भाई वेक्टर छोड़ के मेरे ख्याल से कोई दूसरी जादा महेंगी गन लेना चाहरे थे हना बंदा लूटी रहा था मतलब खुस हो गया और वेक्टर चला के भाईया पेटिया बना दी भाई खुस बहुत होंगे लेकिन उसके बाद मैं साइड से आता हूँ पीक बाग करता हूँ और बंदे की पेटी बन जाती है सिदा खैर देखो उसके बाद यहां से हमारा प्लैन यही था हाँ अंग्रे जी का सब सिखाओं मैं हमारा प्लैन यही था कि वह यहां पे आएंगे जो भी गिने चुने बंदे आएंगे उनकी बेटी बनाएंगे उसके बाद पोचंकी निकल लेंगे वो भी उड़के और यार मुझे नहीं पता क्यूं हर बार जब भी मैं यहां से पोचंकी उड़ता हूँ न हर बार मैं बीच में ही रुख जाता हूँ देखो यार और यहां पे भी तुमारे भाई की खिल्ली उड़ाई जाती है हना हमारे भाई मतलब उड़के बिल्कुल पूरा आगे पहुच जाते हैं और मैं सही बतारो मैंने पूरी जान लगा दी थी आगे तक जाने के लिए लेकिन मैं हर बार यहीं पर आके गिरता हूँ तो एक बा आपने से किसी को पताए कि लंबा और दूर कैसे उड़ते हैं वो उरंतस तरी से वो जो अमेजिंग पार्क में तो यार कमेट में ज़रूर बतारना नहीं तो हर बार ऐसी बेशती होगी और अभी तो बस शुरुआत यार आगे आगे बहुत बेजती आओंगी मेरी देखो और अपना पलान कुछ हद तक काम कर जाता है हना यहां पर आके भी मुझे दो किल मिली चुकी हैं और एक और जिंदा है अभी और जो बंदा जिंदा है न वो मैंने सुना था वो बॉट को पेला था गनू की आवाज आई थी वो भी एक सोडगन से वो भी वो वाली वो जो सस्ती से होती है वाह्या खचाछाग करता रहता है 5 गूली चलती है हाँ उसी Sword Gun से बन्दा बहुत टिला रहा है और देखो अब किसी पर Sword Gun उता है तो वो क्या करता है वो जाके लूट तैहना इधर उधर भटकता है सारी लूट लूटने की कुछिस करता है लिकिन हमारे ये भाई अलग लवल पे होते हैं मतलब यार हम पास भी नहीं आते हैं इस भाई के कहीं से भी ये बंदा सोडगन लेके ही चट पे चड़ जाता है अब ये क्या करना चा रहा था वहां से मतलब सोडगन से सनाइपिंग देखो यार कुछ भी हो सकता है तो हाँ जो भी हो बंदा आगे की तरफ है और मैं छट पे चड़ चुका हूँ बंदारू की तरह और एक टैम के लिए न मेरी फटके चार हो गई थी याँपे मतलब मैं देखता हो यार चट पे चड़ा है वो भी सोडगन लेके मैंने बोला यार अगर यहाँ पे नौक वह ना मैं तो यार पेटी ही बनेगी कोई बचाने भी नहीं आएगा मुझे उपर खेर मेरे ख्याल से यह बन्दा कोई चैलेंज चूरेंज कर रहा था हाना यूटूब वगेरा बना रहे होंगे भाई वीडियो बना रहे होंगे दो दो सोडगन थी भाई पे खेर जो भी हो उस बन्दे को ठिला दिया उसके बाद मैं एक डिरॉब पे जा रहा हता हूँ और यार डिरॉब के पास ही अमेजिंग पार भी होता है तो यार यहाँ पे बन्दे मिलना बिल्कुल पक्का हो जाता है हमारी लिए अब यहाँ पे हेट सोट पेलने की मैं पूरी कोशिस करता हूँ ठीक है कोशिस किया सर पे रखू चार एक स्ता मेरे पे मैंने बोला ठीक है यार लग जाएगा लेकिन भाई बोडी सोटी लगता है तो मैं बोलता हूँ ऐसी तैसी M4 निकालो और पेटी बनाओ इसकी और जैसी वो बन्दा ठीलता है न एक और बन्दा डिरॉप पे आ जाता है मतलब यार लालची ये लोग भी बहुत है हम लोग भी बहुत है ठीक है एक बन्दा ठीला नहीं दूसरा बन्दा आ गया दूसरी टीम का तो मैं उसे पेलने थोड़ा और आगे जाता हूँ और ऐसी यहाँ पे मेरी सनाइपिंग सस्ती है उसके उपर से लालच बिंदू लगी होती है कार 98 में हाना तो अगर सोट लगने का जो भी बचा कुछा मौका था वो भी गवा देता हूँ में यहाँ पे और इस लोबी में सिर्फ और सिर्फ मेरी ही सनाइपिंग सस्ती है मतलब यार पता नहीं कहां से लेट के अमेजिंग पार्ट से बंदा मेरे को गोली पेलता है M24 से मुझे पहली बार में लग जाता है मैं यहाँ पे 50 गोली चला चुका हूँ यार एक भी बंदा नहीं ठीला है कार 98 से क्या ही बता हूँ खेर जो भी हो हम भी धीटा भी या एक को नौक करके ही मानेंगे तो मैं कि इतने में ही कोई और भी आता है और यह होते हैं मिट्टी दिल इंसान बिलकुल मेरी तरह उस बंदे ने आधे सेकंड भी रुक के मुड के नहीं देखा कि यार बंदा नौक हो गया ठीक है उसका बंदा चिला रहा होगा भाई पीछे आजा रिवाइव हो जाऊँगा पेड़ के पीछे हूँ लेकिन नहीं वो गाड़ी वाला बंदा रुका नहीं बिलकुल भी और यहाँ पे एक बंदा जो मैंने अपने सस्ते सप्रे से नौक किया गाड़ी पे उसकी किल चुराने मेरे ख्याल से एक बोट आ जाता है ठीक है मतला बहुत ही बढ़ी आया और पूरे दिन भर जब मैं खाली बैठा हूँ पबजी में कोई बोट नहीं आएगा लेकिन भाई जैसी मैंने इधर उधर बंदे नौक किये फाइट भीड़ गई कते ही गलत वाली भाई या बोट मेरे साथ ही आ जाएंगे सारे वो भी मेरी गिल चुराने क्या ही बताएं और बोट के साथ और बंदे भी आते हैं पीछे से और यहां पर हमारे भाई के कुई पीछे से बढ़ देता है गोली आहना बिलकूर गोली भर के भाई की पेटी वही गिरा दी मुझे निपता क्यूं लेकिन हम दोनों यहां पे थे लेकिन हमारे भाई पीछे की तरफ जाके चोड़ में नजाने क्या ही कर रे थे इसलिए हर बचाने का कोई मोका भी नहीं था यहाँ पे होते तो सायद हम सारे बच जाते यहाँ तो हम तीन उठिल जाते खेर जो भी हो उनका बदला लेना पड़ेगा यार तो मैं पीछे आ चुका हूँ और अब बिल्कुल लेट के सपरे वागेरा दूँगा तीन एक से और उस भकते बंदे को नजाने कितना सारा डेमेज दिया मैंने मतलब यार पीला दूआ पूरा दबा के आया था लेकिन बंदा नौक नहीं हुआ कैर कोई न यार पूरी स्कौर्ड है तो सबको पे लेंगे और मेरे ख्याल से यहां पर मैं लगभग तीन बंदे नौक कर चुका हूं तो यार बस एक ही बंदा बाकी है जो मेरे ख्याल से नीले टैप के कपड़ों में था और इस पेड़ के पीछे बगा था और यार यह भी दबा की सपरे देता है अपने पे अब ये बंदा यहां पे 300 IQ गेमपले दिखाता है ठीक है बाई ने क्या क्या मुझे बहुत सारा डैमेज दिया अब देखो डैमेज पड़ता है तो क्या करता है कोई भी हील करेगा हना हील करेगा उसके बाद पीक बुक करेगा तो भाई ने बोला ठीक है यार डैमेज दे दिया मैं पीछे भग लेता हूँ अपने दोस्तों को बताऊंगा सबको रिवाइव दूँगा आज ठीक है लेकिन उस बंदे को ये बात पता नहीं थी कि यार मैं बहुत बड़ा ठीक हूँ मैंने बोला भाडवे गया हील नहीं करना इस बंदे की पेटी बनाओ तो मैं हील हूल कैंसिल करता हूँ, बंदा भग रहा होता है, और बंदे की रस्ते पे पेटी बना देता हूँ, हाँ बहुत सारी गोली वरबात की, लेकिन यार पेटी तो बनी, कैर उसके बाद मैं यहाँ पे आता हूँ, क्योंकि इस सामने वाले घर पे न, बंदे बैठे बंदे का लेवल 3 हेलमेट हो तैयार, दिल पे दर्थ सा उड़ जाता है, क्या ही बताऊं, खेर जो भी हो, यहाँ पे मैं समझ जाता हूँ, कुछ नहीं उखाडने वाला मैं, यहाँ पे मैं दुबारा भी एट्सोर पे लूँगा, वो 100 HP करके बैठा होगा, लेवल 3 का ही हे अब उस गर के चट पे चार बंदे अचानक से निकल आते हैं, मतलब होता है नहीं यार कभी भी मतलब महले में वही या लड़ा लुडाई बिढ़ जाती है, कुछ गलत सीन हो जाते हैं, हर कोई चट पे पहुँचा रहेगा देखने के लिए कि यार सीन क्या चला है, तो यह यहां पे भी वही होता है, और यहां पे यार चार चार बंदे, चट पे आके हम पे भाइरिंग दे रहे होते हैं, तो मैं भी क्या करता हूँ, इस पत्थर पे बैड़ जाता हूँ, ढीट की तरह ठीपी पी लेके, बस इंतिजार कर रहा हूँ कि यार कोई पीक करे, और मैं गलती से हैट्शोट चिपका दूँ, हाँ नहीं होता है, मतलब नहीं लगेगा हर बार, लेकिन कोई नहीं, कोशिस करेंगे हैं, और मैं कोशिस करने ही वाला होता हूँ कि यार, मेरी बेश्टी करने की कोशिस की जाती है, और ये बात ना, सिधा मेरे दिल पे चुपती है, तो मैं ये करता हूँ, अब यहाँ पे क्या होता है, बंदों को मैं पेल ला होता हूँ, लेकिन हेट्सोट नहीं लग रहा होता, तो मैं बोलता हूँ यार, क्या सिन चलना है, हेट्सोट ही नहीं लग रहे हैं, तो हमारे भाई बोलते हैं, तुमसे बोडी भी लग रही है, म लेकिन हाँ मतलब लग गया आप तो चोड तो दिखानी ही पड़ेगी। और यहाँ पर आके तुम्हारा भाई लग भग तीन चार नेड फेट देता है बिलकुल पत्थर की तरह और हमेशा की तरह लग भग सो में से डेड़ सो बार की तरह यार नहीं पड़ता नेड हाना क्यार जो भी हो वो सब छोड़ो भाई लोग तुम्हारा भाई डेली रियो टीवी पे लाइफ स्ट्रीम करता है रात के 9 बजे से तो हाँ यार वहाँ पे फॉलो करना मत भूलना और वहाँ पे डेली गीववे भी होते हैं और अभी चलना है वहाँ पे पोको का गीववे तो देखो फाइनल्स के लिए थोड़े से स्लोड बाकी है जल्दी आ जाओ कस यसे दैसे करके M4 से पिलता हूँ मैं और यहाँ पे एक छोटे से ठीक है वो कोने में छोटे से कमरे के अंदर तीन तीन बंदे बैटे पड़े होते हैं सोचो यहाँ पे अगर मैं अंदा गुस्ता तो कब पेटी बनती कब नौक होता कुछ भी पता नी चलता ठीक है यह लोग सीधा लोबी बेश देते खैर जो भी हो मुझे लगता था यार कि अगर मैं पीक करूँगा तो ठिल मैंने इंतिजार किया इनके बाहर आने का और यार बाहर ये लोग तीनो एक साथ आ गए खैर जो भी हो जैसे तैसे करके पेल दिया यहाँ पे और यार वो जो बेशती थी ना मेरे दिल पे अभी भी दर दे रही थी मतलब यार तुमसे बाड़ी सौड भी नहीं लग रहे है यार ये बात मैं सोते समय भी सोचके सोया इस गेम के बाद तो हाँ बहुत दुख हुआ लेकिन उस बेज़ेती का बदला लेने के लिए यहाँ पे मैं एक गलत सीन कर देता हूँ हाँ वो भी दुखके में होता है लेकिन यार मज़ा टैप आजाता है करके देखो यार आब उसकी पेटी गर के अंदर ही बना देता हूँ मतलब सोचो उसके टीमेट वही बगल में बैठे होंगे बोलेंगे कोई यार हैट सौट ही तो लगा है इधर आओ हम रिवाइव देंगे लेकिन तुमारा भाई अपनी सस्ती सनाइपिंग से बनने की उन जितने भी टीमेट्स होंगे उसके वहाँ पे तीन होता है टोटल उन सब के सामने गर के अंदर सनाइपिंग से पेटी बना देता है तो यहां पर भाई या नाइस नूइस बोला जाता है हना अंग्रे जी मतलब यार पहले तुम बेश्ती कर रहे हो उसके बाद जब गलती से लग जा रहे है सोट यार फिर नाइस नूइस बोल रहे है ऐसे कैसे चलेगा खैर जो भी हो भाई लोग इस घर के अंदर पेटी बनाने के लिए और इस सकॉड वाइप के लिए यार लाइक पेलना मत बूलना बिलकुल जाब जोर से मार दिया नेला टैप कर दो लाइक के बटन को बिलकुल पेल और हमारी ये जिम लवर भाई यहां पत्थर और जाड़ी के बीच ओब बीच पता नहीं कौन सी एकसरसाइस कर रहे थे अना मतलब यार बंदा लेटा पड़ा था मैंने बुला देखो बाकी जोर में बाद में जाएंगे इसे पेलो क्योंकि ये बंदा पीचे से जो दिक्क और यहां पे ये जिम लवर भाई को बेलने के चक्कर में वहां गरों पे फाइप बीच जाती है अना तो देखो यहां पे मैं सीधा नहीं जा सकता क्योंकि मुझे कद्दू भी नहीं पता कितने बंदे किधर पे बैठे हैं और देखो आगे जो घर है न वहां पे हर्याली क कमी नहीं है बिल्कुल मतलब देखो कोई बंदा साप नहीं भी बनता होगा न उसे मंसा कर जाएगा कि यार साप बन जाता हूँ आज इतनी हरे आली है वहां पे जंगल जाडी जंकट सब कुछ वहीं घर के पास है ये जगा और मिल्टिरेरी और एकाज जगा और बरी जाडियों से सांपो का बेश्ट अंडा बिल्कुल खैर यहां पे मैं पेड़ के बगल में आता हूँ पेड क्यों कह रहा हूँ दिवार के बगल पे आता हूँ और देख रहा होता हूँ अगल बगल कौन सा बना पड़ा है और उतरे में ही एक बंदा अपनी पूरी जी जान लगा के रोट पार कर रहा होता है और आधे सेकंड से मैं यहां पर बज जाता हूँ क्योंकि आर अगर वो बंदा डिरॉप पर पहुंच जाता ना तो देखो वो भी गूली चलाता और यहां जो घर पर बंदे बैठे पड़े वो भी गूली चलाते तो अब तीन ही बंदे बाकी हैं और वो तीनों एक ही टीम के होते हैं तो यहां पे मुझे अच्छे से बताया जाता है कि भाईया यहां पे बंदे हैं यहां पे बंदे हैं लेकिन मैं होता हूँ ठीट बात किसी की नहीं सुन रहा हूं मखली मरे ख्यालब से किसी को भी नहीं लगी डाड़ी जंकट पर नहीं पड़ी होगी तो मैं क्या करता हूँ इधर पर आता हूँ क्योंकि यहोग यहां नेड मूट खीचरें और मुझे न लगता मेरी तरह सब के नेड करते होंगे हना कुछ बंदे बहुत तगड़ा नेट करते तो यार बचना ही बढ़िया है तो जो भी बंदे हैं आगे की तरफ है और इतने में ही एक बंदा मुझे इधर उधर करते वे दिखता है आगे तो हमारे भाई पूरा पलान बना क्या है ठीक है दो बंदे घरों की साइड है एक बंदा बिल्कुल राइट आ चुका है और ये तीनों मिलके न हमें पेटी बनाने की पूरी कोशिस कर रहे हैं मतलब घेर के पेलना चाते हैं ये लोग तो देखो बढ़िया यार मतलब ये लो लेकिन हाँ अगला जो नेड होगा न वो अलग लवल पे होगा मतलब ऐसा नेड यार मैं तो अपने सपनों में भी नी सोच सकता करने की देखो यार अलग लवल ये नेड आप तभी कर पाओगे ऐसा नेड करने के लिए आपको सस्ते नसे करने पड़ेंगे जो कि मैं नहीं चाता आप में से कोई भी करो क्योंकि यार सस्ते नसे करके खेलने पे पेटिया ही बनती है हाना अब नजाने कौन सा गत्ता फूका था भाई रहे मैं याँ पे बैटके इंतेजार कर रहा हूं कि यार मुझे पता था नेड आएगा जरूर आएगा अभी नेड खतम नी हुए होंगे इनके मैं इंतिजार कर रहा हूँ यार कब नेड आएगा कब मेरी पेटी बनेगी लेकिन उतने में ही भाई अपने पे नेड करता है और ठिल जाता है बिलकुल और इसके दोस्त भी बहुत धीट होते हैं मतलब यार बचानी कोई नहीं आया है भाई को हाना तो किल तो मैं भी नहीं ले पाया मतलब यहां आते वे टैम लग गया बहुत क्योंकि वो लोग घर से टीपी पे ले रहे थे तो हाँ जैसे तैसे करके मैं यहां पे आता हूँ और हर बार की तरह हर बार नहीं मतलब कई बार की तरह यहां पे भी हिल बैटल वाला टाइम हो जाता है मतलब वो वंदे भी नहीं हिल रहे हम भी नहीं हिल रहे हम भी नहीं हिल रहे हम भी नहीं हिल रहे हो सीन क्या होता है इस बन्दे की एक चोटी सी चोटी सी गलती की वज़े से यार दोनों की पेटी बन जाती है. टीक है, तो इनका सीन डि क्या था एक बंदा लेफ्ट में ठीपी पी ले रहा था एक राइट दोनों ने बोल रखाता था वहाँ तुम यहाँ पे TP पिलो यहाँ से पेटी बनाना हम यहाँ पे TP पिलेंगे हाना मैं तो वहाँ हील के लिए बिल्कुल ready था यार zon आएगा मैं healing battle करूंगा जो कि मुझे भी पता है मैं हार जाता है लेकिन हायार कुछ तो करना पड़ता आगे ऐसे भगते वे जाता है तो पेटी बनती लेकिन इनके राइट वाले बन्दे को नजाने क्या होता है भाई कौन से नसे थे इस टीम के थोड़ा सा भाई गूमने के लिए राइट भखते हैं और मैं सीधा नौक कर देता हूं अब यहां पे ग्रोजा नहीं होती तो शायद ही बन्दा ठिलता लेकिन हायार मजाय टेप आ गया तो बस भाई लोग आज के वीडियो में इतना ही बहुत बहुत सुक्रिया वीडियो देखने के लिए जाते जाते वीडियो पे लाइक पेलना मत भूलना है यार देखो भाई की बेजत्ती हुई थी यार जैसे तैसे जट बचाई है तुकों में बचिये जट लेकिन हाँ यार बस तो गई थोड़े टाइम के लिए वैसे सनाई पिंग बहुत ही सस्ती है तो क्या ही फरक पड़ता है खेर लाइक पेलना मत भूलना यार बिल्कुल नीला टैप कर दो और अगर आप यहाँ पे नए हो तो करो सबी स्क्राइब क्योंकि ऐसी बेजती वगेरा ऐसे गलत सीन तुमारे भाई के साथ होते रहते हैं और हाँ भाई लोग रियो टीवी पे फॉलो करना मत भूलना डेली रात को 9 बज़े से सट्रीम वगेरा करते हैं आओ यार मज़े करेंगे तो आज की वडियो में इतने भाई लोग यार कल मिलते हैं बाई बाई झाल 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 ऑई